Tula Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 14 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 14 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है द्वितीया, नक्षत्र है भरणी, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है बुधवार। मित्रों, आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के संतावन मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के छियालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे अड़तालीस मिनट तैंतालीस सेकंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय नहीं है, अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचपन मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के इक्कीस मिनट पीएम से एक बज के संतावन मिनट पीएम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपकी सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, आप में से जो भी जातक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके सेहत के मामलों में परेशानी का सामना आपको करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपकी धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आप कहीं भी अपने धन संपत्ति का निवेश करना चाहते हैं, पैसों का निवेश करना चाहते हैं, तो निवेश के दृष्टिकोण से आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा एवं आने वाले समय में आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य रहेगा। दोस्तों, आने वाले समय में अपने घर परिवार के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ज़्यादा जरूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको माता दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से आपको माता दुर्गा को खुश करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय मां दुर्गे कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।